की बड़ी खबर, पेरिस ओलंपिक में भारत को पहला मेडल मिला है। manu bhaker ने आपको बता दें कि ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम कर लिया है। पेरिस ओलंपिक में भारत का ये पहला मेडल है।
मनु नमस्ते, खूब खूब अभिनंदन आपको, बहुत बहुत बधाई।
बहुत बहुत शुक्रिया सर, आप कैसे हैं?
मैं बहुत बढ़िया। आप तो ये तुम्हारी सफलता का खबर सुनने के बाद और उत्साह और आनंद में हूँ। <laughs>
जी।
ये इंडिया की तारीख का पहला मैच था जिसमें इस लड़की ने, जिसका नाम manu bhaker है, इसने जो है इंडिया का नाम फ़ख्र से बुलंद कर दिया है और ये पहला ब्रॉन्ज मेडल है जो इंडिया ने विन किया है। इस पर narendra modi जो कि पी एम हैं इंडिया के, उन्होंने उनको कॉल की और उनको कंग्रेचुलेशन कहा।
olympics में भारत ने एक भारत की खातून है लड़की manu bhaker bhaker के नाम से, उन्होंने फर्स्ट मेडल जीता है olympics में, ब्रॉन्ज मेडल जीता है टेन मीटर एयर पिस्टल में। आ, मैं तो हैरान हूं कि पाकिस्तान ने सिर्फ सात बंदे भेजे हैं, जस्ट सेवन। इंडिया के एक सौ सत्रह एथलीट्स हैं, एक सौ सत्रह एथलीट्स।
बहुत शेमफुल है हमारे लिए, स्पेशली पाकिस्तानियों के लिए। इसमें इससे बढ़कर शेमफुल बात हो ही नहीं सकती है कि हमारे पाकिस्तान में इन चीज़ों को प्रमोट ही नहीं किया जाता। हमारे हमें डिस्करेज किया जाता है, हम लोगों को बताया ही नहीं जाता कि हम लोगों ने किस तरह से किस कैलिबर में खेलना है।
पाकिस्तान में स्पोर्ट क्रिकेट के अलावा बाकी खेलों के साथ क्या सलूक किया जाता है वो पाकिस्तान में रहने वाले अच्छे से जानते हैं और जो खेलते हैं उनको तो बखूबी अंदाजा है। और क्रिकेट का भी जो हाल है वो हम हमारे सामने है, उसके ऊपर भी जो हमने चांद चढ़ाए हैं वो भी हम सबको पता है। बीस साल में पाकिस्तान ने एक भी मेडल नहीं जीता।
इंडिया जो हमारा नेबर है उसमें एथलीट्स को इतनी इज़्ज़त दी जाती है, उनका इतना ख्याल रखा जाता है कि कोई भी एथलीट होता है उसकी बाकायदा तौर पर जो एसोसिएशन फेडरेशन है वो उसका ख्याल रखती है, हुकूमत उनको पैसे देती है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर आवे का आवा बिगड़ा हुआ है, यहाँ पर कोई आ, हमारा कोई बिल्कुल भी स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर नहीं है किसी किस्म का। हम लोग किसी तरीके से ग्रास रूट लेवल पर तो अमल दरामद करते ही नहीं है।
और क्या हम कोई जीत सकते हैं, मुझे नहीं पता। तो हमारी प्रायोरिटीज अलग है ना, हमारी प्रायोरिटीज स्पोर्ट्स नहीं है। हमारी प्रॉपर्टी, हमारी यूथ की क्या प्रायोरिटीज हैं? फेसबुक, टिकटॉक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम। लड़कियां सारी इंस्टाग्राम पे बैठी हैं, लड़के टिकटॉक पे बैठे हैं, लड़के भी टिकटॉक पे बैठे हैं।
इस पाकिस्तान में अब रहने को दिल नहीं करता क्योंकि इन, इन्होंने हमारे साथ, पॉलिटिशियन ने हमारे साथ कर कुछ ऐसा दिया है। हमें क्या करना चाहिए, उनसे सीखना चाहिए कि इंडिया क्या कर रहा है। इंडिया बेसिकली अपने प्लेयर्स को और नेशनल हीरोज़ को इम्पोर्टेंस देता है।
क्या बात है, क्या खूबसूरत बात है।
वो बेनिफिट देता है। वो उनको पता है कि इंडिया को ये बंदा, ये लड़की, ये लड़का प्रेजेंट कर रहे हैं, तो हमें भी उतना ही उसको देना चाहिए जितना उसका हक बनता है।
बिल्कुल।
तो पाकिस्तान क्या दे रहा है?
सर हमारे वाले एथलीट्स बेचारे जूते पैंट वगैरह मांग के जाते हैं।
पाकिस्तान क्या दे रहा है? पाकिस्तान के जो वेट लिफ्टर्स हैं उनको कुछ नहीं मिल रहा बेचारे। वो बोल, बोलते हैं कि हम भाई इनको हमने प्रेजेंट क्या करना है पाकिस्तान को, हमें मिलता क्या है। इंडिया इंडिया बहुत ज़्यादा जल्दी टॉप साइड पे चला गया है।
दोस्तों, इस वक्त olympics शुरू है और olympics में भारत ने एक भारत की खातून है लड़की manu bhaker bhaker के नाम से, उन्होंने फर्स्ट मेडल जीता है olympics में, ब्रॉन्ज मेडल जीता है टेन मीटर एयर पिस्टल में।
आ, मैं तो हैरान हूं कि पाकिस्तान ने सिर्फ सात बंदे भेजे हैं, जस्ट सेवन। इंडिया के एक सौ सत्रह एथलीट्स हैं, एक सौ सत्रह एथलीट्स, पांच रिजर्व्स हैं इंडिया के। paris olympics twenty twenty four की बात कर रहा हूं। अदर देन that आपको पता है इंडिया की जो फौज है वो पेरिस ओलंपिक्स की सिक्योरिटी में भी काम कर रही है। That is a level of coordination and cooperation between India and France. सात पाकिस्तानी एथलीट्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इंडिया के एक सौ सत्रह कर रहे हैं। और क्या हम कोई जीत सकते हैं? मुझे नहीं पता। आ, लेकिन एक चीज है कि दो सौ पचास मिलियन का मुल्क और सात बंदे, दो सौ पचास मिलियन और सात बंदे आप जो है वो पेरिस भेज सकते हैं ओलंपिक। आप सिर्फ क्वालिफाई इतना करते हैं, क्योंकि हमारी प्रायोरिटीज अलग है ना। हमारी प्रायोरिटीज स्पोर्ट्स नहीं है, हमारी प्रॉपर्टी, हमारी यूथ की क्या प्रायोरिटीज हैं? फेसबुक, टिकटॉक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम। लड़कियां सारी इंस्टाग्राम पे बैठी हैं, लड़के टिकटॉक पे बैठे हैं, लड़के भी टिकटॉक पे बैठे हैं। मैं इसमें अगर if I go into the minds of the Pakistani youth, मुझे ऐसे लग रहा है कि जो पाकिस्तानी यूथ है वो इतनी ज्यादा डेस्परेट है, इतनी ज्यादा परेशान है, इतनी ज्यादा समझ रही है कि चैलेंजेस नहीं है। एक तो सारी बात है वो तालीम का रुझान नहीं है वो वाला। जब आपका तालीम का रुझान होता है तो आप उन चीजों पे जाते हैं। आ, हमारी लिटरेसी रेट जो है वो, हमारी खवातीन कम पढ़ी लिखी हैं as compare to the man, क्योंकि एक तो हमारा ये होता है कि खवातीन है, एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी कहता है जी मजहबी तालीम देनी है, दूसरा सेक्शन ऑफ the society ये कहता है इनको घरों में बिठाना चाहिए, तीसरा सेक्शन ऑफ the society कहता है हमारे पास पैसे ही नहीं है, एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी कहता है हाँ हम इनको पढ़ाएंगे, लेकिन वो सारे बाहर चले जाते हैं। अब दो सौ पचास मिलियन लोग जो हैं, जो जिसे आप कह लें कि हैं इसमें, और सात बंदे हम भेज सकते हैं। इंडियंस जितनी तादाद में बंदे भेज रहे हैं मैं समझता हूँ, और जिन जिन इवेंट्स में वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, वो जो manu bhaker है, जो फर्स्ट वुमेन शूटर है इंडिया से जिसने ये जीता, वुमेन ब्रॉन्ज मेडल जीता है, और ten metre air pistol event के अंदर, ठीक है जी। आ, कहा जाता है कि वो एक पॉइंट सिर्फ पीछे थी, ठीक है, एक और खिलाड़ी से। आ, अब क्वेश्चन ये है कि इंडियन, मैं पाकिस्तानी लड़कियां क्यों शूटिंग में नहीं है? इसकी वजह है ये भी मैं बताता हूँ। ये जितनी भी ये जो स्पोर्ट्स है ना, ये सिर्फ एलीट के लिए रह गई हैं। ये हमने कभी सोचा ही नहीं, इसके ऊपर कभी डिस्कशन ही नहीं, कभी बात ही नहीं हुई, क्योंकि हमारी प्रायोरिटीज नेशनल लेवल पे हो रहा है। हमारी प्रायोरिटीज क्या है? एलीट, इमरान खान, नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी, जनरल्स, जजेस, मीडिया हाउसेस, ये हमारी प्रायोरिटी, इनकी बातें होती हैं। कभी आम आदमी की आप बातें देखी कभी?
हिंदुस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली manu bhaker ने शूटिंग में अपने मुल्क भारत के लिए तारीख में पहली बार ब्रॉन्ज मेडल जो है जीता है, जिसके बाद इंडिया के प्राइम मिनिस्टर narendra modi स्पेशली उन्हें फ़ोन करके मुबारकबाद दे रहे हैं। अगर हम बात करें पाकिस्तान की तो चौबीस करोड़ आवाम में से सिर्फ सात एथलीट जो हैं वो पेरिस गए हैं इस ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट करने के लिए। क्या कहेंगे आप इस पर?
बहुत शेमफुल है हमारे लिए, स्पेशली पाकिस्तानियों के लिए। इसमें इससे बढ़कर शेमफुल बात हो ही नहीं सकती है कि हमारे पाकिस्तान में इन चीज़ों को प्रमोट ही नहीं किया जाता।
हाँ जी।
हमारे हमें डिस्करेज किया जाता है, हम लोगों को बताया ही नहीं जाता कि हम लोगों ने किस तरह से किस कैलिबर में खेलना है। ये पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा इस चीज़ की आ, आ, उन्होंने ये नहीं, ये कर दिया हुआ है कि लोग इस तरफ जाते नहीं, लेडीज़ खासकर औरतें जाती नहीं है, लेडीज़ ही नहीं जाती, बच्चियाँ नहीं जाती, लोग अपने घरों से बच्चियों को निकालते नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ का सर्कमस्टांसेस ही कुछ इस तरह से है।
इंडिया का नाम फ़ख्र से बुलंद कर दिया है। ये मैच पेरिस में खेला गया और ये इंडिया की तारीख का पहला मैच था जिसमें इस लड़की ने, जिसका नाम manu bhaker है, इसने जो है इंडिया का नाम फ़ख्र से बुलंद कर दिया है और ये पहला ब्रॉन्ज मेडल है जो इंडिया ने विन किया है। इस पर narendra modi जो कि पी एम हैं इंडिया के, उन्होंने उनको कॉल की और उनको कॉन्ग्रेचुलेशन कहा, मुबारकबाद पेश की और कहा कि आप हमारा फ़ख्र हैं और आप हमारे सरों का ताज हैं।
पाकिस्तान में पच्चीस करोड़ लोग हैं, लेकिन हमारी रिप्रेजेंटेशन देखिए कि उनमें से सिर्फ सात लोग हैं जो ओलंपिक्स के अंदर हिस्सा लेते हैं। किसी भी मुल्क की तरक्की या तनज़ुली और उसके मुआशरे के अंदर क्या सेहतमंदाना रुझान है, उसमें उसका अंदाजा इससे लगाया जा सकता है कि उसमें आर्ट्स, कल्चर और खेल में कितने ज़्यादा लोगों की पजीराई की जाती है, उनको ग्रूम किया जाता है और उनको नेशनल इंटरनेशनल लेवल पर मुकाबलों के लिए तैयार किया जाता है। पाकिस्तान में पच्चीस करोड़ लोगों की आबादी में से हमें सिर्फ सात ऐसे एथलीट्स मिले हैं जो हमें रिप्रेजेंट कर सकें। ये लम्हा फिक्रिया है और इस मुल्क में जनरली तनज़ुली का एक बहुत बड़ा इंडिकेटर भी है। ग्यारह ऑफिशियल्स हमारे साथ गए हैं।
इंडिया बहुत ज़्यादा जल्दी टॉप साइड पे चला गया है, वो इसलिए वो इसलिए कि वो मेहनत बहुत ज़्यादा करते हैं।
बहुत जल्दी चला गया।
हमारे पास क्या है, सब कुछ देते हैं वो वो इम्पोर्टेंस में से इसलिए देते हैं कि उनको पता है कि ये एबल है।
बजट भी तो देते हैं ना खेलों को। सही हो गया।
जो एबल नहीं है वो आजम खान जैसा डड्डू, उसको किसी चीज का पता ही नहीं है, और तू कम से कम अपनी परफॉर्मेंस पे ध्यान तो दे।
हाँ, टी ट्वेंटी खेलने भिजवाया हुआ है उसको।
उससे उससे सिंपल शॉट नहीं लग रही है, तू कौन है? तेरे से अच्छा तो मेरे एरिया का एक नॉर्मल लड़का उठा के देखो, वो छह पे छह मार देगा।
सही बात है।
लेकिन आपकी परफॉर्मेंस है नहीं, आप कर क्या रहे हो? मतलब this is not fair.
Pakistani swimmer ने दुनिया भर के स्विमर को आगे लगा के रखा है कि पच्चीस स्विमर्स ने हिस्सा लिया और पाकिस्तानी स्विमर पच्चीसवें नंबर पर आया। उनका नाम है अहमद दुरानी और एक हमारी फीमेल स्विमर हैं जहां आरा, वो तीस में से छब्बीसवें नंबर पे आई हैं। इन दोनों के मुकाबलों में दोनों को कसूरवार ठहराना शायद पांच या टेन परसेंट बनता है, बाकी नाइन्टी परसेंट उनका कसूर सिर्फ ये है कि वो पाकिस्तान के एथलीट हैं, क्योंकि पाकिस्तान में स्पोर्ट क्रिकेट के अलावा बाकी खेलों के साथ क्या सलूक किया जाता है वो पाकिस्तान में रहने वाले अच्छे से जानते हैं और जो खेलते हैं उनको तो बखूबी अंदाजा है। और क्रिकेट का भी जो हाल है वो हम हमारे सामने है, उसके ऊपर भी जो हमने चांद चढ़ाए हैं वो भी हम सबको पता है। जैसे वहां से काउंट डाउन काउंट डाउन आना है ना कि फलाने मेडल ले लिया, फलाने में लिया, या इंडिया ने अगर ले लिया, जो कि उनके चांसेस हैं, उनके रेसलिंग के अंदर उनके चांसेस हैं, नीरज चोपड़ा हैं वो हंड्रेड परसेंट उनके मेडल होते हैं, अगर कोई उनको बैड लक ना हो जाए, वो बेस्ट हैं इन the world, तो उनका उनका तो हंड्रेड परसेंट के पास है। शूटर उनके बहुत अच्छे हैं, पहले भी इंडिविजुअल कैपेसिटी में शूटर ने दो हज़ार आठ में शायद बीजिंग ओलंपिक्स में उन्होंने गोल्ड मेडल लिया था। याद है सिर्फ ओलंपिक के अंदर ये शोर मचता है, सिर्फ ओलंपिक जब मुकाबले शुरू होते हैं हमारे यहाँ होश आता है, हुकूमत के ऊपर दबाव डालते हैं, आम फैंस होते हैं कि हम ओलंपिक में कहाँ खड़े हैं, भाई ये दो चार दिन का शोर शराबा होता है, अभी शुरू होगा देखिएगा, ट्वेंटी सिक्स जुलाई से शुरू होने वाला है ना, तो शोर शराबा पाकिस्तान में शुरू हो जाएगा, हम लोग कहाँ पे खड़े हैं, दुनिया वहां पहुंच गई, दुनिया ये पहुंच गई। इस चार वर्षों में क्या हुआ, किसी ने कुछ नहीं किया, उसके ऊपर कभी शोर नहीं है, क्योंकि हम बिल्कुल इम्तिहान वाले दिन शोर मचाते हैं कि भाई हमारी तैयारी नहीं है। तो दोस्तों अभी तक इंडिया के you know बहुत से लोग कहते हैं कि आप इंडिया के साथ कंपेयर क्यों करते हैं, भाई इसलिए कंपेयर करते हैं कि पाकिस्तान को इंडिया की अपनी नाकामी के ऊपर शायद हमें इतना एहसास ना होता हो, लेकिन जब इंडिया की कामयाबी मिलती है तो फिर हमें बड़ा दुख होता है, यार हम कहाँ पे खड़े हैं।